हाय गाइस, हम पहुंच गए हैं सेट 7 की तरफ और इस वीडियो में हम बात करेंगे Archaeological Sites in Haryana के ऊपर और उनके क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको सेट 1 टू 6 अच्छा लगा होगा और आपने सारे के सारे क्वेश्चंस ट्राई करे होंगे। मैं बार-बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ और इसमें भी करूँगा कि आपका जो भी स्कोर आ रहा है वो कमेंट सेक्शन में बताओ, बहुत कंपलसरी है वो बताना। उससे आपको एक पैरामीटर मिलेगा अपनी परफॉर्मेंस जज करने के लिए विजा-विस आपके अदर कॉम्पिटिटर्स के। एग्ज़ाम के बाद ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि आपको रिग्रेट हो कि आप कुछ बेटर कर सकते थे ताकि आपका स्कोर इंप्रूव हो जाता। इसीलिए कह रहा हूँ कि आप जितने भी क्वेश्चंस अभी करेंगे उसमें अपना स्कोर बताना कि आपने कितने करेक्ट करे, कितने इनकरेक्ट करे और कितने स्किप करे। उसी से आप अपनी परफॉर्मेंस खुद जज कर पाओगे ताकि जो मिस्टेक्स अभी कर रहे हो वो एग्जाम में ना करो। So without wasting your time, let's start with set number 7 for HCS 2021. सबसे पहला क्वेश्चन आपने मुझे बताना है कि who built the fort of Hansi? A B C D, तो आपका आंसर है B, Anangpal 1। Question number 2, who built the fort of Gohana? आपका आंसर है डी, पृथ्वीराज चौहान। तो अब अगर ये बताइए, आपको थोड़ा सा कंफ्यूज अगर कर दें तो who built the fort of Tohana, तो अब क्या आंसर हो जाएगा? क्या अभी भी आंसर पृथ्वीराज चौहान ही होगा? नहीं, अब आंसर हो जाएगा ए, अनंगपाल तोमर। तो फोर्थ, अब मुझे बताइए, एक स्टेप और हम आगे चले जाएं तो जो फोर्ट ऑफ तोहाना है उसको कंप्लीटली डिस्ट्रॉय किसने किया था? तो आपका आंसर है बी, तैमूर ने उसको कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया था। अब ये क्वेश्चन आप मुझे बताइए, ये मुझे उम्मीद है कि आपको आना चाहिए कि तारौरी फोर्ट किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है? आपका आंसर है ए, करनाल। और ये मैंने क्यों पूछा कि आपको किस लिए पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या हुई थी, battle of Tarain. Battle of Tarain first वाली 1191, सेकंड वाली 1192। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको आना चाहिए। सिक्स क्वेश्चन की हम बात करते हैं अगर कि दिल्ली गेट, नागौरी गेट, तलाकी गेट और मोरी गेट, ये कौन से फोर्ट हैं जिसमें ये चारों गेट्स आपको मिल जाएंगे? तो आपका आंसर होगा सी, हिसार फोर्ट में आपको ये चारों के चारों गेट मिल जाएंगे। अब आप मुझे ये बताइए कि who built the Jind fort, Jind का किला किसने बनाया? आपका आंसर है सी, गजपत शाह ने बनाया था जींद का किला। तो अब आप मुझे ये बताइए कि जो सोहना फोर्ट है वो किस डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? मुझे उम्मीद है कि अगर कुछ लोगों को आइडिया नहीं है तो वो सोनीपत या गुरुग्राम में कंफ्यूजन हो सकती है उनको, और इसका आंसर है सी, गुरुग्राम।
नाइन्थ क्वेश्चन कहता है कि राजा नहर सिंह का फोर्ट की कंस्ट्रक्शन किसने शुरू करी थी? तो वो करी थी ए राजा बलराम सिंह ने। टेंथ क्वेश्चन, अब आप मुझे बताइए कि चोर गुंबद कौन से डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है? ये है आंसर है बी महेंद्रगढ़। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि Dharohar museum was established in Haryana in which year? Dharohar museum की स्थापना किस साल में हुई थी? 2004, 2005, 2006, 2007। तो आंसर है सी 2006। ट्वेल्थ क्वेश्चन की हम बात करें कि how many forts of Mahabharat period are there in Haryana? Mahabharat period के टाइम के कितने फोर्ट्स हैं जो अभी हरियाणा में हैं? 9, 10, 11, 12। आंसर है बी 10। अब आप मुझे बताइए कि तोशाम्स बरादरी ये किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? तो ये है ए भिवानी डिस्ट्रिक्ट में ये सिचुएटेड है। Kunjpura fort is located in which district? Answer है सी करनाल। अब आप बताएं कि which fort is known as the gateway of Haryana? तो आंसर है आपका सी बहादुरगढ़ फोर्ट। और आपको एक बात ये भी बता दूं कि बहादुरगढ़ को गेटवे सिटी ऑफ हरियाणा भी कहते हैं। Sixteenth question, who was the Diwan of Shah Jahan who built a palace in Narnaul? Birbal, Rai Mukund Das, Rai Madhav Das या नन ऑफ these? Answer है बी राय मुकुंद दास। तो दोस्तों हमने बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आर्कियोलॉजिकल साइट्स के अभी करे हैं। आप मुझे ये बताएं कि आपको कहाँ अपनी वीकनेस लग रही है। मैं आपसे सिर्फ बार-बार कह रहा हूँ कि अपना स्कोर बताओ कमेंट सेक्शन में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को शेयर करो, लाइक तो आप करते ही हो, वो तो करना ही करना है। सेट 1 टू 7 कंप्लीट हो गए हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हो गए हैं। एक बार कर चुके हो तो दोबारा करो, क्योंकि क्वेश्चंस भूल चुके होगे तो दोबारा करो, और नहीं करें तो करने कंपलसरी हैं। So okay guys, all the best, see you soon, bye bye.